इस वक्त बहुत से लोगों को सर्दी, खांसी, बुखार और छाती में कंजेशन होने की ज्यादा कंप्लेंट्स आ रही हैं और जगह-जगह से, चाहे आप दिल्ली की बात करें, लखनऊ की, कानपुर की या फिर पश्चिम बंगाल में भी ऐसे जो इन्फ्लुएंजा के रिलेटेड केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। तो अगर आप खांस रहे हैं, छींक रहे हैं, आपको तेज बुखार आ रहा है और लंबे समय तक आपको ये दिक्कत आ रही है और साथ ही साथ कुछ लोग ऐसे हैं जिनको अस्पताल भी जाना पड़ रहा है, तो ये क्या नया आया है कोविड नाइन्टीन के बाद, इस पर हमें ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ डॉक्टर नवल विक्रम हैं, जो यहाँ पर प्रोफेसर हैं department of medicine AIIMS New Delhi में। सर, लोगों को ये बताइए कि अभी का जो ये इन्फेक्शन चल रहा है जिसमें दो-दो हफ्ते ठीक नहीं हो रहे, ठीक होने के बाद थकावट हो रही है, ये किस चीज से फैल रहा है, क्या हो रहा है?
देखिए, इस समय जो ये वायरल फीवर जिसे हम कहते हैं जो फैल रहा है वो मेनली इन्फ्लुएंजा की वजह से है। वायरल फीवर जो रेस्पिरेटरी वायरल फीवर कई कारणों से हो सकता है। बीच बीच में पैंडेमिक थी तो कोविड नाइन्टीन था, उसके पहले से भी कई सारे इन्फ्लुएंजा है, पैरा इन्फ्लुएंजा है और भी रेस्पिरेटरी वायरसेस होते हैं। कुछ कैरेक्टराइज्ड हैं, कुछ पता नहीं है, अभी तक कैरेक्टराइज नहीं हुए। सो, इस समय जो ये symptoms देखे जा रहे हैं उनका कारण जितनी इन्वेस्टिगेशंस हुई हैं सब जगह उसमें लग रहा है कि ये इन्फ्लुएंजा की वजह से है और इन्फ्लुएंजा की एक खास स्ट्रेन H3N2 वो इस समय ज्यादा सर्कुलेट हो रही है, जो ज्यादा देखी जा रही है। पहले भी हम एक बार एंडेमिक कुछ साल एपिडेमिक कुछ साल पहले H1N1 से हुआ था जो खूब फैला था, हाँ, वो काफी फैला था।
जिसे स्वाइन फ्लू भी कहते हैं।
और अब ये जो स्ट्रेन देखी जा रही है अक्सर H3N2 है, जो इन्फ्लुएंजा का ही एक प्रकार है, मगर ये है कि इस बार ये जो स्ट्रेन है ये थोड़ा सा सीवियर डिसीज कर सकती है लोगों में H1N1 के मुकाबले।
सर, कैसी symptoms देखी जा रही हैं इसमें? सर्दी खांसी जुकाम के अलावा आप क्या क्या नोटिस कर रहे हैं पेशेंट्स में symptoms?
इस सर्दी खांसी और चेस्ट में कंजेशन, इसके अलावा जो symptoms देखे जा रहे हैं वो कई लोगों को एस्थमा लाइक symptoms भी जो एग्जैसरबेट हो रहे हैं या बढ़ रहे हैं। जैसे जिनको एस्थमा या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है उनके symptoms और खूब बढ़ रहे हैं, और जो लोग जिन लोगों को ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, अब से पहले चेस्ट से रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं थी, उन लोगों में भी एस्थमा जैसे सिम्टम देखे जा रहे हैं। और जो एक्सट्रीम एज है, जैसे बहुत ही छोटे, बहुत ही कम एज है, बहुत ही छोटे बच्चे हैं, एक साल से कम या छह महीने से कम देखा जाए, या बुजुर्ग लोग, तो इन लोगों में ये सीवियर डिसीज के रूप में देखा जा रहा है, या जिसमें उनको हॉस्पिटलाइजेशन की भी जरूरत पड़ रही है।
जी। और सर, क्या, क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि इसके जो लक्षण हैं वो बिल्कुल कोविड नाइन्टीन से मिलते जुलते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है?
इसमें काफ़ी हद तक ये मैं कहूँगा कि सिमिलर सा है कि कोविड 19 के जैसे ही इसके symptoms हैं। जैसे कोविड 19 के भी कोई खास अलग सिम्टम थे नहीं, उसके भी सिम्टम वायरल फीवर के ही तरह थे, मगर उसमें कुछ स्ट्रेन में बहुत ज़्यादा सीवियरिटी ये थी कि लंग डैमेज जो था और जो कई ब्लड क्लॉट्स और वो जो सारी चीज़ें हुई थी वो इसके साथ अभी नहीं देखी जा रही हैं। सीवियर लंग डैमेज नहीं देखा जा रहा है, मगर जैसा एक्सट्रीम्स ऑफ एज मैंने कहा, कहा कि उसमें ये एक निमोनिया के फॉर्म में भी प्रेजेंट कर सकता है। जो निमोनिया जो काफ़ी एक्सटेंसिव दोनों लंग्स को और एक्सटेंसिव इन्वॉल्वमेंट के साथ हो सकता है, जिसमें हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़े। मगर इस सब अभी तक जो एक्सपीरियंस हमारा रहा है, मैं आंकड़ों के बारे में नहीं बता सकता ठीक से, मगर एक्सपीरियंस जो रहा है हॉस्पिटलाइजेशन हुए हैं, मगर किसी भी पेशेंट को वेंटिलेटरी सपोर्ट की ज़रूरत इस पे पड़ी नहीं है, क्योंकि सीवियर निमोनिया अगर होता है तो वेंटिलेटरी सपोर्ट की जरूरत पड़ती है, मगर जैसा कोविड में देखा गया था कि ज्यादा था, उस तरह की सीवियरिटी नहीं देखी जा रही है इसमें अभी तक।
वेंटिलेटर नहीं तो ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत पड़ रही है क्या पेशेंट्स को?
जी, ऑक्सीजन सपोर्ट की है, जो सीवियर आ रहे हैं उनको इनिशियली ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत पड़ रही है, मगर वो बहुत ही माइल्ड ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत पड़ रही है।
अच्छा, ज्यादा जो डेल्टा में हमने देखा था बहुत ही हाई लेवल पे ऑक्सीजन सपोर्ट देना पड़ता था, वैसा नहीं है।
नहीं जी नहीं, उ, उस लेवल की चीजें या उस प्रोपोर्शन या उतने परसेंटेज नहीं है, उतने हाई ऑक्सीजन की जरूरत अभी नहीं हमने देखी है पेशेंट्स में ज्यादा।
सर एक और चीज कि ये इन ही महीनों में क्यों हो रहा है? जनरली हम देखते हैं कि क्या इसका कोई सीजन से रिलेशन है? बसंत ऋतु अब आती हुई दिख रही है, तो क्या ये सीजनल चेंज की वजह से भी हो रहा है? और पिछले दो ढाई सालों में हमने देखा हर किसी को बस कोविड ही इन्फेक्ट कर रहा था, क्या इससे हमारी इम्यूनिटी भी इन इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शंस की तरफ गिर गई है?
हाँ, ये इन्फ्लुएंजा वायरस, इन्फ्लुएंजा का इन्फेक्शन जो होता है वो सीजनल डेफिनेटली होता है। ये जनरली अक्टूबर नवंबर से शुरू होता है, विंटर्स में रहता है एंड फिर वो जनरली जैन फेब तक थोड़ा सा रह सकता है। तो ये तो सीजनल होता है। जनरली समर्स जो गर्मियाँ आ जाती हैं या उस समय ज़्यादा ये इस तरह की इलनेसेस होती नहीं है। हाँ, कोविड के पिछले कुछ सालों में तो सिर्फ कोविड का ही नाम था। हर हर एक जो भी जिसको symptoms आ रहे थे उसको एक कोविड का लेबल दिया जाता था, चाहे वो टेस्ट में पॉजिटिव हो या ना हो। और उस समय भी ये इस तरह के इन्फेक्शंस थे। मगर ये होता है कि एक अगर स्ट्रेन अगर बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है तो वो दूसरे वायरस को एस्टैब्लिश, जनरली दूसरे टाइप के इन्फेक्शन को एस्टैब्लिश नहीं होने देती। तो उस समय प्रिडोमिनेंटली कोविड था, इस समय प्रिडोमिनेंटली इस, ये इन्फ्लुएंजा और H3N2 strain देखा जा रहा है। और आ, जो पॉसिबिलिटी ये है कि एक बार उसके बाद आपकी इम्यूनिटी कम हो सकती है, यस ये पॉसिबल हो सकता है कि कोविड या कोई भी वायरल इन्फेक्शन होता है तो वो आपकी म्यूकोजा की इम्यूनिटी, क्योंकि ये जनरली आपके अपर रेस्पिरेटरी या लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम को या एयरवेज को अफेक्ट करता है, तो उसकी जो इम्यूनिटी उस होती है उसको कम करता है इन्फेक्शन, तो उसके बाद दूसरा इन्फेक्शन होने का रिस्क बढ़ सकता है। तो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है।
और सर H3N2 जो है, क्या वो मतलब उसमें और कोविड में क्या फ़र्क आप देख रहे हैं, क्या मेजर अंतर दिखाई दे रहा है इस वक्त?
एच थ्री एन, ये जो एच थ्री एन टू एक इन्फ्लुएंजा का स्ट्रेन है, कोविड एक कोरोना वायरस है की वजह से हुआ था। तो दोनों में, दोनों के symptoms लगभग सिमिलर हैं। दोनों जो है अलग-अलग स्ट्रेन जो है वो लंग्स को अफेक्ट करते हैं। कोविड की जैसे डेल्टा स्ट्रेन थी, उसने लंग्स को काफ़ी सीवियर तरीके से अफेक्ट किया था बाकी स्ट्रेन्स की मुकाबले में, तो उसमें काफ़ी सीवियर डिसीज भी हुई थी और उसने लंग्स को उस स्ट्रेन की वजह से लंग्स में परमानेंट और एक्सटेंसिव डैमेज भी कई लोगों में देखा गया था। इन्फ्लुएंजा में एच थ्री एन टू जो है वो इन्फ्लुएंजा के बाकी स्ट्रेन्स के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा सीवियर डिसीज कर सकता है, जो एक्सट्रीम्स ऑफ एज में हो सकती है, मगर जो परमानेंट लंग डैमेज वो इसमें कम देखा जाता है। मगर एच थ्री एन टू की वजह से थोड़े symptoms जो होते हैं, जैसे थकावट है और जो सांस लेने में प्रॉब्लम है और जो एस्थमा लाइक symptoms हैं या एयरवेज की लंग्स की इन्फ्लेमेशन, वो कुछ लंबे समय तक देखी जा रही है।
सांस लेने में दिक्कत भी।
जैसे कई लोग होते हैं जो कुछ एक से दो या तीन महीने तक भी, एक से दो महीने तक भी लोगों को खांसी और इस तरह की दिक्कत चल रही है, तो वो इस स्ट्रेन की वजह से ज्यादा होती है बाकी स्ट्रेन के मुकाबले।
तो सर अब कोविड में तो हम मास्क लगा रहे थे, सोशल डिस्टेंसिंग थी, इस स्ट्रेन से कैसे बचा जाए अब?
देखिए, बचने ये क्योंकि ड्रॉपलेट से फैलती है ये बीमारी, तो इसका बचाव भी वही सेम है। बचा अगर आप किसी भीड़ भाड़ वाले जगह पे हों तो आप मास्क लगा के रखें, तो आप उससे लोगों से एक्सपोज होने से बच सकते हैं। मगर ये भी हाईली इन्फेक्शियस है, ड्रॉपलेट की वजह से है, तो जो, जो स्प्रेड होने का तरीका बिल्कुल कोविड के जैसा ही है, इसीलिए बचाव भी इसका कोविड के जैसा है। जैसे मास्क लगाइए तो आप इससे बच सकते हैं। खास तौर से अगर आपको कोई और बीमारियां हैं, जैसे आपको हार्ट डिजीज है, डायबिटीज है, या आप कैंसर पीड़ित हैं, कीमोथेरेपी चल रही है, या आपको ऑलरेडी लंग्स की प्रॉब्लम है, अस्थमा, सीओपीडी, या ऑलरेडी और कोई लंग की प्रॉब्लम या इस तरह की है, तो फिर आप इसका खास ध्यान रखिए कि आप मास्क लगा के रखिए, आप भीड़ भाड़ वाली जगह में जाने से बचें और ऐसे लोगों से बचें जिनको इनके सिम्टम नजर आ रहे हों।
सर एक बहुत जो ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है लोगों की तरफ से भी कि दवाइयाँ इसके लिए क्या डॉक्टर्स सजेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि एंटीबायोटिक्स भी दी जा रही हैं, उसमें ऑगमेंटिन बहुत ज़्यादा लोग खाए खा रहे हैं, या तो डॉक्टर सजेस्ट कर रहे हैं, खुद खा रहे हैं, तो आ, क्या एंटीबायोटिक्स भी इसमें सावधानी से लेने चाहिए? डॉक्टर्स क्या रेकमेंड कर रहे हैं इसके ट्रीटमेंट के लिए?
देखिए, ये एक वायरल डिजीज है, इसमें एंटीबायोटिक्स का कोई रोल नहीं है।
अच्छा।
इसमें एंटीवायरल का रोल हो सकता है, प्रोवाइडेड कि आप एंटीवायरल जो है सिम्टम शुरू होने के 48 घंटे के अंदर अंदर शुरू कर दें, क्योंकि अगर उसके बाद शुरू करते हैं तो उसका फिर ज़्यादा यूज़ नहीं होता है।
अच्छा।
With in 48 hours symptom शुरू होने के अगर आप शुरू कर दें एंटीवायरल, जैसे टैमीफ्लू या ओसेल्टामिवीर जो कॉमन दवाई है, उससे देखा गया है कि उससे आपके कुछ हद तक symptoms के ड्यूरेशन और सीवियरिटी दोनों कम हो सकते हैं, तो वो शुरू कर सकते हैं। मगर एंटीबायोटिक का इसमें कोई रोल नहीं है। आप एंटीबायोटिक अपने मन से कोई ना लें जब तक डॉक्टर ना एडवाइस करें, क्योंकि उससे एंटीबायोटिक के साइड इफेक्ट आपको ज़रूर महसूस होंगे, मगर आपको फ़ायदा कोई महसूस नहीं होगा। तो इसलिए सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, आप कंजेशन के लिए ट्रीटमेंट है, आपका फीवर के लिए ट्रीटमेंट है, आपका जो सोर थ्रोट है उसके लिए सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, इसके एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं है। अगर उचित ना समझा जाए तो सिर्फ आप अपने डॉक्टर की सलाह लीजिए इसमें।
अच्छा तो सर ऐसे तो नहीं है ना कि सडनली मतलब ये सब होता है तो लोग जैसे अस्पतालों की तरफ दौड़ने लग जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए और मतलब बिल्कुल भी पैनिक करने की जरूरत नहीं है इस बीमारी को लेकर, H3N2 को लेकर।
जी बिल्कुल, मैं ये कहूँगा कि इसको बीमारी को लेकर पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मेजॉरिटी केसेस में माइल्ड इन्फेक्शन होता है या मॉडरेट होता है और सेल्फ लिमिटिंग होता है। ना इसमें अभी तक ऑक्सीजन की ज़रूरत है जैसे कोविड में डर लग रहा था, और ना इसमें बहुत ज़्यादा सीवियर symptoms हो रहे हैं, होते हैं जो प्रोलॉन्ग्ड होते हैं, बहुत कम प्रोपोर्शन में सीवियर होते हैं। तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप अपने डॉक्टर से टेलीफोनिकली कंसल्ट कर सकते हैं और आप टेली कंसल्टेशन से भी काम चला सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है हर एक को अस्पताल आने के लिए, क्योंकि अस्पताल भीड़ भाड़ वाली जगह है और आपको जो है सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही एडवाइस किया जाएगा, जो आप टेली कंसल्टेशन से भी फॉलो कर सकते हैं। तो एक आप भीड़ भाड़ वाली जगह में आप आएंगे, आप आपकी वजह से किसी और को भी, और जो सीरियस मरीज अस्पताल में उनको भी फैल सकता है, तो ये अवॉइड करिए, घबराने की इसमें कोई बात नहीं है। हाँ, अगर आपको symptoms ज़्यादा महसूस हो रहे हैं, सांस में कोई दिक्कत हो रही है, तो बिल्कुल आप डॉक्टर के पास जाइए और सलाह लीजिए।
अच्छा, तो एक आखिरी सवाल आपसे पूछूंगी, डॉक्टर तो रेकमेंड करते हैं रेस्ट, पर क्या लोगों को दफ्तर से छुट्टी लेनी चाहिए अगर इनको ये सारे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो? क्योंकि आप कह रहे हैं ड्रॉपलेट से स्प्रेड होता है।
जी, अगर आपको symptoms हैं ज़्यादा तो बेहतर होगा कि आप रेस्ट ले लीजिए, क्योंकि एक तो आपको खुद बॉडी को रेस्ट चाहिए, दूसरा और दूसरा ये है कि आप अगर आप रेस्ट नहीं ले सकते हैं, कंपल्शन है कि आपको जाना ही है काम पे, तो आप मास्क लगा के रखिए ताकि आपसे दूसरे को ना फैले।
इस बात की प्रिकॉशन लीजिए।
ये आखिरी बात जो बहुत अहम डॉक्टर साहब ने बताई है कि अगर आपको ये सब हो रहा है तो पहले तो आप रेस्ट लीजिए, अपने डॉक्टर्स की सलाह लीजिए और अननेसेसरी एंटीबायोटिक्स नहीं खाइए। और क्योंकि इस H3N2 स्ट्रेन को अब देखा गया है, जगह जगह ये स्प्रेड हो रहा है, लेकिन पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें जो डेथ या मौत होने के चांसेस बहुत ही फिलहाल कम है, नहीं दिखाई दे रहे हैं। लेकिन हाँ, अब ये फैल रहा है, सीजनल भी दिखाई दे रहा है, तो इसके लिए जो प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है वो आपको भी लेने चाहिए।